आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। Bihar में तमाम जो ऐतिहासिक इमारतें हैं उसको रखरखाव का खर्च नहीं जुटता है। ऐतिहासिक इमारतों को तोड़कर 5 सितारा होटल बनाने की योजना Bihar सरकार की है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इंग्लैंड गए हैं म्यूजियम करने। आखिर क्या म्यूजियम से Bihar के गरीब के पेट में रोटी मिल जाएगी, उनके सर पे छत हो जाएगी? और इसी पर तमाम बात करने के लिए हमारे साथ भाकपा माले के विधायक हैं रामबली सिंह। रामबली जी, विदेश गए हैं म्यूजियम देखने के लिए कि वैसा बनाया जा सके।
जी जी जी, बीजेपी वाले लोग भेजे होंगे, क्योंकि हम लोग के बीच जब थे महागठबंधन में माननीय नीतीश कुमार जी, तो हम लोग उनको इंग्लैंड नहीं भेज करके उनको हम लोग सलाह देते थे, उनका भी योगदान रहता था। और हम लोग उनको कहते हैं कि नौकरियां बांटने आप गांधी मैदान चलिए, आप रोज़गार बांटने चलिए, तो इस तरह की चर्चा हम लोग करते थे। जब बीजेपी के साथ वो गए हैं तो बीजेपी वही करेगा, क्योंकि म्यूजियम तो बना चुके हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ से देख के इनको म्यूजियम बनाना है। जो लोग नहीं जानते होंगे, आप सब तो जानते हैं कि म्यूजियम यहाँ बन गया है, अब वो देखने गए हैं। तो देखने गए हैं वो, चूँकि इंग्लैंड है, वहीं के लोगों ने हमें गुलाम बनाया था और उन तमाम गुलाम अंग्रेज़ों के दलाली करने वाली भाजपा थी, तो बीजेपी के साथ जाएंगे तो वही करेगा। और जहाँ तक इस सब इमारतों की बात है, हम जिस आवास में हैं, जहाँ आप इंटरव्यू ले रहे हैं, यहाँ पर इसके पहले भी इमारत खड़ी थी, ये कुछ नहीं हुआ था, जमाने का बना हुआ। अभी Bihar विधानसभा का जो भवन है, आप उसको देख रहे हैं, कितना दिन हुआ, 100 बरस से ज़्यादा हो गया, उसमें एक दरार तक नहीं है। और अब बीजेपी को चाह रहा है कि भाई जितनी ऐतिहासिक इमारतें हैं इसको हम नष्ट कर दें, और इसलिए वो नष्ट करना चाहती है कि बीजेपी का अपना कोई इतिहास खुद ही नहीं है उसके पास।
नहीं रामबली जी, इसमें तो कारण यह भी हो सकता है ना कि इमारतों को तोड़वाना, नई इमारत का फिर टेंडर करना, ये तमाम इसके अंदर कहीं भ्रष्टाचार की बू नहीं आ रही आप?
जी नहीं, भ्रष्टाचार के क्या इसमें बात है, तो पूरा देश अंबानी अडानी को देने का एक प्लान है, और अंबानी अडानी से उसके बदले में इलेक्ट्रल बॉन्ड के माध्यम से पार्टी के लिए चंदा जो लिया जाता था, तो ये तो दोनों के बीच जो है एग्रीमेंट है, इसमें तो कहीं से कोई दो राय नहीं है। और इसीलिए आप लोग देख रहे हैं कि बहुत अभी चर्चा चल रही है, चुनाव के टाइम है, गारंटी गारंटी गारंटी। क्या गारंटी है भाई? तो गारंटी है कि 5 किलो गरीबों को अनाज मिलेगा। आप सबको मालूम है पहले 35 किलो मिलता था, 35 किलो मिलता था, वो गारंटी नहीं था। अब 5 किलो अनाज मिलेगा गरीबों को, और अंबानी अडानी को अंबानी अडानी को बोरा से मिलेगा, गरीबों को 5 किलो मिलेगा। तो इसलिए कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार की बू का सवाल नहीं है, भ्रष्टाचार को संस्थाबद्ध करने की एक चालाकी है। और इसीलिए देख रहे हैं कि जहां इतनी बड़ी भ्रष्टाचार है वहां ना कोई ईडी है, ना कोई सीबीआई है, कोई जांच नहीं होती है। और यहाँ तो देख रहे हैं, और ख़ास करके bihar में यहाँ जो होटल में डेरा ले लिया ईडी सीबीआई, वो अभी यहाँ से जा ही नहीं रहा एक एक नेताओं के यहाँ। तो हम कह रहे हैं कि प्योर भ्रष्टाचार के अलावा कुछ नहीं है। अभी हम लोग खुद विधायक आवास जिसमें हम रह रहे हैं, आप बैठे हुए हैं, इसमें एक कांटी मारिएगा भरभरा करके गिर जाएगा। मतलब उनको इमारत बनाने से नहीं था, मतलब माल कमाने से है। और वो सब कुछ हुआ है उसी सरकार में, बीजेपी जिस सरकार में थी, नीतीश बाबू मुख्यमंत्री अभी भी हैं, कल भी हैं।
मुख्यमंत्री के नाते गए हैं, चलिए दौरे पे गए हैं, एक अधिकारी को ले जाते, लेकिन इतना बड़ा एक प्रतिनिधिमंडल साथ गया है, एक लोग पर सिर्फ आने जाने का खर्च rambali जी 3 लाख रुपया है, जो हमने आंकड़े निकाले हैं।
जी जी जी।
करोड़ों का खर्च करना। दीपक कुमार को ले गए हैं अपने सचिव को, patna के कमिश्नर कुमार रवि गए हैं, चलिए अधिकारी हैं। संजय झा का टिकट किसने कटाया होगा, क्योंकि उनका तो राज्यसभा का भी कार्यकाल अप्रैल से शुरू होगा। कौन कटाया है टिकट संजय झा का,
तो ये तो आप सभी पूछ सकते हैं उनसे, क्यों कटाया है, क्या जरूरत थी, क्या जरूरत थी।
किस हैसियत से गए हैं वो?
तो यहाँ कोई हैसियत है? अब हम कह रहे हैं कि आप जो पूछ रहे हैं सवाल, ये मैं समझता हूं कि ये उतनी बड़ी सवाल नहीं है जितनी बड़ी सवाल अभी आप देखे होंगे। मोदी जी के मंच पर राज्यपाल ताली बजा रहे हैं, ये किस हैसियत से बजा रहे हैं? आप उनसे पूछें। अमित शाह जी के रैली में राज्यपाल एक पद होता है, bihar विधानसभा में विधायक हैं, लेकिन जब अध्यक्ष बन जाते हैं तो एक जिम्मेवारी होती है उनके पास, एक प्रोटोकॉल होता है उनके। किस प्रोटोकॉल के तहत एक राजनीतिक रैली में राज्यपाल ताली बजाए गृह मंत्री के मंच पर, मुख्यमंत्री के मंच पर? किस हैसियत से एक सुप्रीम कोर्ट के जज रिजाइन करके और एक पार्टी ज्वाइन कर ले? पूरे देश की जनता को निश्चित रूप से इस पर बात करनी होगी, समझनी होगी कि वो जो व्यक्ति फैसला सुनाया इतने दिनों तक, कितने को फांसी दिया होगा, कितने को आजीवन कारावास दिया होगा, क्या वो निष्पक्ष होगा? आने वाले दिनों में वो दिन भी दूर नहीं है कि जो चुनाव आयुक्त है वो भी मंच पर ताली बजाए। तो जब इस तरह की व्यवस्था यहाँ पर कायम है बीजेपी के राज में, मोदी जी के राज में, और वही बीजेपी अभी नीतीश कुमार जी को हाईजैक कर लिया है इलेक्ट्रोल बॉन्ड के पैसे के बल पर, ईडी सीबीआई के दहशत के बल पर, तो इस सरकार से अलग से हम क्या सवाल कर सकते हैं कि किस हैसियत से संजय जी गए, उनकी राज है, कोई कहीं जा सकता है, उसमें हैसियत का क्या सवाल है। लोकतंत्र, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ,
खर्च तो bihar के गरीब जनता का पैसा हुआ है, सवाल यह है हमारा मुख्य।
बिल्कुल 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 मैं कह रहा हूँ ना, मैं बिल्कुल कह रहा हूँ कि खर्च किनका है। अंबानी अडानी, ये जो कोरोना काल था जहाँ जीने के लिए सोचना पड़ता था लोगों को लिए, ऑक्सीजन के लिए लोग तरस गए, पैदल चल दिए लोग, ये बदहाली, खेती चौपट हो गई नोटबंदी और कोरोना काल में जो बिना सिंह पैर का लॉकडाउन किया गया, और उसी समय में बड़े पूंजीपतियों का जो पूंजी है, उनका जो मुनाफा है, 16 गुना उनकी पूंजी हो जा रही है, 16 गुना हो जा रही है। तो हम कह रहे हैं कि तो हम समझ ही रहे हैं कि ये खर्च bihar के है, bihar के गरीबों का है। अभी bihar में जातीय गणना हुआ और आर्थिक सर्वेक्षण हुआ, सरकार कह रही है, हम लोग साथ में थे, मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि ये तो सर्वे करने से हमको पता चला, बाप रे भाई इतनी गरीबी है, 10,000 से कम पर जिंदा है, 6,000 से कम पर जिंदा है, तो सब
और उस बीमारू राज्य के मुखिया इंग्लैंड घूमने जाते
इंग्लैंड घूम रहे हैं, इंग्लैंड घूम रहे हैं, उस स्कॉटलैंड।
और वो भी स्कॉटलैंड।
हम तो बार बार इनको कह रहे हैं कि अगर bihar की गरीबी दूर करना है तो bihar की गरीबी दूर करना है तो आप जो वेतन देते हैं ये आंगनबाड़ी सेविका को, सहायिका को, रसोईया को, जिसका प्रतिदिन के हिसाब से 50 रुपया पड़ता है, आप इसको ना बढ़ा दीजिए। गारंटी यदि लेना है मोदी जी को, आपको bihar के विकास कराना है, जो आप चिंतित हैं कि बहुत कम आमद पर जिंदा है, तो आप इसको बढ़ा दीजिए इंग्लैंड घूमने के बजाय। आप म्यूजियम बना रहे हैं, म्यूजियम ठीक है, आप म्यूजियम बनाइए, लेकिन इनके हिस्सेदारी में ये आती है। इसलिए हम कह रहे हैं कि कहीं से छिपा हुआ नहीं है। और इसी बहस के बीच आने वाला जो चुनाव है वो होना है, और यही बहस मोदी जी को सत्ता से बाहर कर देगी, तो हम तो यही कहेंगे
भाजपा के एक सांसद हेगड़े ने कहा है कि 400 का पार इसलिए चाहिए कि हमें संविधान बदलना है।
न। पहले बात तो bihar की जनता और देश की जनता को सावधान रहना चाहिए। ये 400 की पार बोलते हैं ना, तो उनकी सीट पर क्या होगा ये तो वो अपने मुँह मियाँ मिठू बन रहे हैं, वो रिजल्ट पता चल जाएगा। खतरा है कि अगर सच में वो आ जाएं किसी तरह से, एन के एन पराकन पैसे हैं उनके पास, जनता से उनको तो लेना देना है नहीं, विधायक जनता किसी को जीताएगी, इलेक्ट्रल बॉन्ड का पैसा है, उस ताकत के बल पर विधायक जीता हुआ विधायक ले लेंगे, उस ताकत के बल पर बनी हुई सरकार ले लेंगे ये। तो ये सब तो हम जानते हैं कि अगर उनकी ताकत मिली, वो 24 में आए तो ये सब कर सकते हैं। लेकिन खतरा है कि कहीं सरसों तेल न 400 के पार हो जाए, कहीं डीजल पेट्रोल न 400 के पार हो जाए।
रामबली जी, आखिरी एक सवाल आपसे लेते हैं।
हाँ।
26 लाख करोड़ रुपया bihar के गरीब मजदूर अधिकारी जो भी हैं जिनका फिक्स डिपॉजिट बैंकों में रहता है, वो पैसा bihar से उठा के दूसरे राज्यों में ले जाया गया है, वहां ले जाके आरबीआई के मार्फत। कहाँ तक सही है? bihar पैसे पर नियम तो यही कहता है कि जो पूंजी जमा है बैंकों में लोगों की, वो पूंजी बैंक bihar के लोगों को देगा, कर्ज के रूप में देगा, विकास की योजनाओं में उसका जो फंड होता है उस पर खर्च करेगा, लेकिन वो bihar का पैसा उठा के बाहर लेके चले जाना
देखिए, bihar की जहाँ तक चर्चा है, लगातार हम लोग इसको कह रहे थे कि bihar का जो bihar है वो मूलतः कृषि प्रधान राज्य है, लेकिन प्राकृतिक कारणों से तीन तरह के कृषि क्षेत्र है यहाँ। एक क्षेत्र है जहाँ पानी से तबाह है लोग, दूसरा क्षेत्र है जहाँ सुखाड़ से तबाह है लोग, तीसरा जो सोन नहर के इलाके का क्षेत्र है, वहाँ कहिए कि अभी भी वो पानी ठीक ठीक उनको नहीं मिल रहा है। ऐसे स्थिति में हमने सरकार से कहा कि भाई ये जो पूंजी है जो बैंकों में जमा है, पैसा है तो पैसा तो कहीं खर्च कीजिएगा, तो खर्च कीजिए ना। आप जब गंगा से पानी ले जा रहे हैं गया में पितरों के लिए, तो किसान मित्रों के लिए भी कुछ सोचिए।
गया।
गंगा से बड़ा लिफ्ट ला करके जहानाबाद, नवादा, नालंदा, क्या इन क्षेत्रों के नहरों में पानी आप नहीं दे सकते हैं? जब उसके लिए हो सकता है, बड़ा टेक्निक ले आइए, इसके लिए कहिए तो हम लोग समर्थन दे देंगे। इंग्लैंड क्या है, आप अमेरिका जाइए, जहां कहीं भी जाइए, इस टेक्निक के लिए जाइए। म्यूजियम बनाने के लिए जो गए हैं, बना करके गए हैं, घूमने गए हैं आप, घूमने गए हैं आप, बनाने के पहले जाते तब लगता है टेक्निक लाने गए हैं, और टेक्निक ही लाना है। तो इन क्षेत्रों को सुखाड़ प्रभावित जो इलाके हैं, इनको सिंचित इलाके बनाने के लिए आप टेक्निक ले आइए। आप गंगा के पानी को
मतलब रामबली जी, आप अटल बिहारी वाजपेयी के उस बात का समर्थन कर रहे हैं कि नदियों को आपस में जोड़ दिया जाए तो ये समस्याएं।
ना ना, मैं किसी का, हम तो खुद क्षेत्र में रहते हैं, मैं तो किसी का क्या सवाल है, मैं खुद गांव के जनता के बीच, किसानों के बीच रहता हूं। हम तो बार बार कह रहे हैं कि bihar में किसान खेती छोड़ चुके हैं, जिनके नाम पर खेती है वो बटाईदारों को दे दिए हैं। जो गरीब गुरबे लोग हैं, जिनका बेटा गुजरात, हरियाणा, पंजाब कमा करके 10,000 5,000 लाता है, वो खेती में लगाते हैं, लेकिन उस खेती में उनके पास कोई कागज़ नहीं है, तो ना उनको लोन मिलता है। लोन मिलेगा तो जो रसीद दिखाएगा उसको रसीद नहीं उनके पास में है। उनके खेत में अगर गेहूं में आग लग गया तो पैसा नहीं मिलेगा। तो हम कह रहे हैं कि इनको एक परिचय पत्र दे दीजिए, और उस परिचय पत्र के आधार पर जो बटाईदार किसान हैं, इन किसानों को आप संसाधनों से लैस कीजिए। परिचय पत्र के आधार पर बटाई जोतने वाले किसानों को ट्रैक्टर दे दीजिए लोन में, आप बटाईदार किसानों के लिए खाद दीजिए। इस तरह से यदि आप करेंगे तो आपका जो पैसा bihar का है वो bihar में खपत होगा और bihar बहुत आगे बढ़ जाएगा।
लेकिन bihar के गरीबों से, bihar के लोगों से, किसानों से पैसा लीजिए। bihar के लोग जहाँ तहाँ से कुछ कमा करके कुछ फिक्स डिपॉजिट किए हैं, कुछ पेट काट करके बचा के बैंक में रखे हैं, और उस पैसे को आप मुनाफा कमाने के लिए दूसरे राज्यों में भेज रहे हैं। तो ये तो निश्चित रूप से विकास विरोधी दृष्टिकोण है। और हम कह रहे हैं कि ये नीतीश कुमार जी को हम तभी सलाह दे सकते थे और तभी वो हमारी बात मानेंगे जब हमारे साथ होते। तब गए तो हैं भाजपा के साथ हो, तो भाजपा कैसे सलाह देगा? भाजपा इसी तरह के सलाह देगा जिसमें अडानी का मुनाफा हो, जिसमें अंबानी का मुनाफा हो, किसान इतना संकट में हो कि जैसे 3 कृषि कानून लाया गया था ना, खेती ही अडानी को दे देना है। तो इसीलिए तो भाजपा यही समझाए कि किसानों को डालो संकट में, पूरा डालो संकट में, कि वो खेती अंबानी अडानी को दे दे और अंबानी अडानी फिर जो है इलेक्ट्रल बॉन्ड या फिर कोई दूसरे तरीका से वो पैसा हमको दे दे एक बड़ी राशि। तो यही प्लानिंग है उनकी और कुछ नहीं है।
तो ये थे रामबली सिंह, माले के विधायक। सबसे बड़ी बात उन्होंने किसानों के लिए कही। ये वास्तव में ये समस्या पूरे देश में है। बड़े जो खेतहर किसान हैं वो अब खेती नहीं करते हैं। उनकी खेती जो है वो एक तबका करता है जिनके बच्चे बाहर रहते हैं, पैसा भेजता है, खेती में पूंजी लगाते हैं, लेकिन कभी सुखाड़ मार देती है तो कभी बाढ़ उनकी फसलों को बहा ले जाती है। किस तरीके से किसानों का हक मिलेगा, इस पर तमाम इन बातों पर बड़े अच्छे से बात रखी रामबली सिंह ने। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो स्कॉटलैंड घूम रहे हैं, इन किसान की बातों को समझेंगे? क्या bihar का पैसा bihar में ही उपयोग होगा? कब bihar के किसानों के दिन लौटेंगे, इस पर भी नज़र रहेगी। कैमरामैन प्रेम के साथ मनोज चतुर्वेदी, patna.